Welcome back to my channel. So today we will discuss about this chapter reproduction in organism chapter 1 class 12 and in this chapter we will study two main topics lifespan and reproduction. So and types of reproduction asexual and sexual reproduction. तो इस चैप्टर में जो है हमें बस इतना ही डिस्कस करना है कि life span क्या होता है और reproduction and its type asexual and sexual reproduction. तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि what is life span. Life span जो है वो क्या होता है। तो the period from birth to the natural death of an organism represents its life span. तो ऐसा टाइम पीरियड जिसमें हम जन्म से बर्थ से लेके डेथ तक का जो समय होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, Life span. जन्म से लेके मृत्यु के बीच का जो समय होता है उसे हम Life span बोलते हैं। तो Life span जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म का अलग अलग Life span होता है। जैसे कि बन, बनाना, Banyan tree हो गया, टॉर्टोइज हो गया, पैरट्स हो गया, ये सारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं इनका Life span जो होता है वो वेरी करता है ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो जैसे कि हमें एनसीईआरटी के जो नेक्स्ट चैप्टर है पेज नंबर फोर, इसमें हम ये देख हम ये देखते हैं कि यहाँ पे जो है बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनका डायग्राम दिया हुआ है और हमें इसमें बताना है कि कौन से ऑर्गेनिज्म का Life span कितना होता है। तो इसमें जो है कुछ ऑर्गेनिज्म का Life span जो है वो ऑलरेडी दिया हुआ है और बाकियों का हमें फिल करना है। तो एलिफेंट का जो है वो Life span जन्म से मृत्यु का समय जो होता है वो साठ से नब्बे साल का होता है, सिक्सटी टू नाइन्टी ईयर्स का होता है। रोज़ प्लांट जो होता है उसका जो Life span होता है वो फाइव टू सेवन ईयर्स का होता है। डॉग जो है उसका Life span जो है वो ट्वेंटी फाइव टू थर्टी ईयर्स का होता है। उसी तरीके से बटरफ्लाई का वन टू टू वीक्स का होता है। क्रो एंड पैरोट के बीच में हम डिफरेंस देखेंगे, चूँकि ये दोनों बर्ड है लेकिन इन दोनों के Life span में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो इससे हम ये जानना इससे हमें ये जानने को मिलता है कि बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो डिपेंड नहीं करता है Life span में, ठीक है। तो इसमें क्रो का Life span जो है वो फिफ्टीन ईयर्स का है, लेकिन पैरट्स का Life span जो है वो वन फोर्टी ईयर्स का होता है। उसी में हॉर्स का जो Life span है वो सिक्सटी ईयर्स का होता है। क्रोकोडाइल का जो है वो सिक्सटी ईयर्स का होता है। क्रोकोडाइल और हॉर्स का जो Life span होता है वो सेम होता है। टॉर्टोइज का जो Life span होता है वो वन हंड्रेड ईयर्स का होता है, लेकिन Banyan tree जो है उसका Life span जो होता है वो two hundred to three hundred years के बीच का होता है, ठीक है। सो राइस प्लांट जो होता है, चावल का जो पौधा होता है, उसका जो Life span होता है वो थ्री टू फोर मंथ्स का होता है, ठीक है। Okay, so now we will discuss so life span. यहाँ पे समझ में आ गया कि Life span क्या होता है। Life span बहुत ईजी है, जन्म से मृत्यु के बीच का जो समय होता है उसको हम लोग Life span बोलते हैं, ठीक है। अब हम जानेंगे कि reproduction क्या होता है।
and its type. तो reproduction क्या होता है? Reproduction is defined as a biological process in which an organism gives rise to young ones similar to itself. तो reproduction का मतलब हम क्या समझते हैं? Reproduction क्या होता है? Reproduction एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम क्या होता है कि एक ऑर्गेनिजम्स जो है वो अपने सिमिलर ऑर्गेनिजम्स को जो है वो जन्म देता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Reproduction. Reproduction मतलब क्या कि जैसे ह्यूमन बींग्स है तो वो ह्यूमन बींग को जन्म देगा, हॉर्स है अगर हॉर्स है तो वो हॉर्स को जन्म देगा, काय काव है तो वो जो है वो काव को जन्म देगी, ठीक है। तो इसी तरीके से तो reproduction का मतलब क्या है? Reproduction एक ऐसा बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म जो है वो अपने यंग वंस को जो है वो जो अपने यंग वंस को प्रोड्यूस करता है जो कि हूबहू उसके जैसा दिखता है, ठीक है। ऑफस्प्रिंग का मतलब है यंग वंस, यंग वंस मतलब बच्चे, ठीक है। तो कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो अपने जैसे बच्चों को ही जन्म देती है, ठीक। तो अब हम लोग जानेंगे reproduction. Reproduction तो हमें पता चल गया कि reproduction क्या होता है। अब टाइप्स ऑफ reproduction, तो there are mainly two types of reproduction, asexual reproduction and sexual reproduction. There mainly जो होता है वो टू टाइप्स का reproduction होता है। यहाँ हम लोग देखेंगे reproduction जो होता है वो दो टाइप्स का होता है, sexual reproduction and asexual reproduction, ठीक है। तो ठीक, तो अब हम लोग देखेंगे डिफरेंस, सेक्सुअल और ASEXUAL REPRODUCTION के बीच में क्या डिफरेंस है। तो SEXUAL REPRODUCTION जो होता है, SEXUAL REPRODUCTION क्या है और ASEXUAL REPRODUCTION क्या है, इसके बीच में हम लोग डिफरेंस देखेंगे। तो ASEXUAL REPRODUCTION में क्या होता है, asexual reproduction does not involve formation और fusion of gamete. ASEXUAL REPRODUCTION में जो होता है गैमेट्स का ना तो फॉर्मेशन होता है ना ही फ्यूज़न होता है। लेकिन SEXUAL REPRODUCTION में क्या होता है कि यहाँ पे जो है वो मतलब फॉर गैमेट्स जो होता है वो प्रोड्यूस भी होता है और फ्यूज़ भी होता है। बिना गैमेट फ्यूज़न के यहाँ पे जो है, बिना gamete formation के और फ्यूज़न के यहाँ पे जो है यंग वंस प्रोड्यूस नहीं हो सकता है। लेकिन ASEXUAL REPRODUCTION में क्या होता है, यहाँ पे जो है गैमेट का फॉर्मेशन होता ही नहीं है। लेकिन एक्सेप्शन केस है, यहाँ पे जो है कभी-कभी गैमेट का फॉर्मेशन होता है लेकिन उनका फ्यूज़न नहीं होता है। फॉर एग्जांपल पार्थेनोजेनेसिस। पार्थेनोजेनेसिस जो है वो टाइप ऑफ ASEXUAL REPRODUCTION है, लेकिन उसमें जो है गैमेट का फॉर्मेशन होता है लेकिन उसमें फ्यूज़न नहीं होता है। Clear? Next, the offspring formed by asexual reproduction are genetically identical to the parent and are referred to as clones. क्या बोलता है कि जो offspring जो होते हैं, जो कि ASEXUAL REPRODUCTION में offspring जो जन्म लेते हैं वो जो है आइडेंटिकल होते हैं, genetically जो है अपने पेरेंट्स से आइडेंटिकल होते हैं, एकदम हूबहू दिखाई पड़ते हैं और उनको जो है हम क्लोन बोलते हैं। मतलब सेम टू सेम अपने पेरेंट्स का जस्ट फोटोकॉपी जेरोक्स होते हैं वो, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Clones, ठीक है। लेकिन SEXUAL REPRODUCTION में क्या होता है कि the offsprings are not identical to the parent और to each other, hence it leads to variation in population. इसमें क्या होता है, offspring जो है वो अपने पेरेंट्स के जो है आइडेंटिकल बिल्कुल भी नहीं होते हैं, मतलब हो अपने पेरेंट्स का आइडेंटिकल नहीं होते हैं और to each other, hence it leads to variation population. इसलिए जो होता है यहाँ पे जो पॉपुलेशन में वेरिएशन होता है, ठीक है। It is simple and fast process. Asexual reproduction जो है एक सिंपल और फास्ट प्रोसेस है, ये जो है बहुत ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है और फास्ट प्रोसेस है। लेकिन ये SEXUAL REPRODUCTION क्या है, it is elaborate complex and slow process. लेकिन SEXUAL REPRODUCTION क्या होता है, ये कॉम्प्लेक्स और बहुत धीरे धीरे होता है, ठीक है। It involves only mitosis. इसमें जो है ASEXUAL REPRODUCTION में जो है सिर्फ माइटोसिस होता है, लेकिन SEXUAL REPRODUCTION में जो है मियोसिस होता है, ठीक है। It is always uniparental और single parent. ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है हमेशा single parent के थ्रू होता है, लेकिन SEXUAL REPRODUCTION जो होता है ये जो है बाई पेरेंटल होता है। ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है वो यूनिपेरेंटल होता है, लेकिन SEXUAL REPRODUCTION जो होता है बाई पेरेंटल। अब यूनिपेरेंटल और बाई पेरेंटल क्या होता है, तो यूनिपेरेंटल मतलब single parent, मतलब कि इसमें क्या है कि organisms जो है वो खुद अकेला रह के भी जो है अपने यंग वंस को जन्म दे सकता है, उसको हम लोग यूनिपेरेंटल बोलते हैं। लेकिन बाई पेरेंटल में क्या है, इसमें टू पेरेंट्स का रिक्वायरमेंट होता है, जैसे कि ह्यूमन हो गया, ठीक है। तो इसमें जो है मेल और फीमेल का रिक्वायरमेंट होता है ताकि वो क्या कर सके, अपने यंग वंस को जन्म दे सके, ठीक है। और फिर जैसे कि डॉग हो गया, उसमें भी जो है मेल और फीमेल डॉग्स का ज़रूरत होता है ताकि वो जो है अपने यंग वन पपीज़ को जो है वो बर्थ दे सके, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है यूनी और बाई पेरेंटल में, ठीक है। इट अब ASEXUAL REPRODUCTION में क्या बोलता है कि it does not play important role in evolution process. ये जो है इवोल्यूशन प्रोसेस में तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है, चूँकि इसमें कोई वेरिएशन ही नहीं आ रहा है तो ये कहाँ से इवोल्यूशन करेगा, ठीक है। सो लेकिन SEXUAL REPRODUCTION में क्या हो रहा है, it plays vital role in evolution process. लेकिन ये जो है इसमें क्या होता है, इवोल्यूशन प्रोसेस में जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अब ASEXUAL REPRODUCTION में क्या बोलता है कि it is common among single celled organism and in plants and animals with relatively single organization, simple organization, ठीक है। और SEXUAL REPRODUCTION में क्या बोलता है कि it is common in higher animals with complex organization. ये जो है कॉमन होता है हायर ऑर्गेनिज्म में विथ कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन। ठीक, समझ में आ गया ASEXUAL और SEXUAL के बीच में डिफरेंस। अब हम लोग जो है इसको एक एक करके देखेंगे, इसका टाइप्स और इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो क्या बोलता है कि ASEXUAL REPRODUCTION जो है वो क्या होता है। तो ASEXUAL REPRODUCTION क्या होता है, ठीक है। तो ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है वो यूनिपेरेंटल विथ और without gamete formation. A ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है यूनिपेरेंटल होता है और इसमें जो है, अ, गैमेट का फॉर्मेशन जो है होता है और कभी-कभी नहीं भी होता है। जैसे एग्जांपल हम आपको पहले बता चुके हैं पार्थेनोजेनेसिस, उसमें क्या होता है कि उसमें गैमेट का फॉर्मेशन तो होता है लेकिन गैमेट का फ्यूज़न नहीं होता है, ठीक है। अब आता है offspring are exact copies और clones of each other and the parent. Offspring जो होते हैं वो एग्जैक्ट कॉपी होते हैं अपने पेरेंट्स के, ठीक है।
माइटोसिस एसेंशियल, इसमें जो होता है माइटोसिस जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है ASEXUAL REPRODUCTION में, ठीक। अब आते हैं हम लोग ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है कितने टाइप्स का होता है, तो मेनली ASEXUAL REPRODUCTION जो होता है वो सिक्स टाइप्स का होता है। Asexual reproduction is are of six, is of six type, ठीक है। तो कौन कौन सा, fission, fragmentation, budding, regeneration, spore formation and vegetative propagation. तो ये छः तरह का होता है asexual reproduction, six types of asexual reproduction होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि फिजन क्या होता है। तो फिजन में हम लोग सिंपली यहाँ पे लिखा हुआ है फिजन क्या होता है, the splitting of parental cell into two और मोर डॉटर सेल। क्या बोलता है कि इसमें जो है पेरेंट सेल जो है वो टू से, ए, दो से ज़्यादा डॉटर सेल्स जो है वो बनाता है। पेरेंटल सेल जो है दो से ज़्यादा डॉटर सेल्स में स्प्लिट होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिजन, ठीक है। इस डायग्राम में हम लोग देख सकते हैं कि ये जो पेरेंट सेल है ये दो डॉटर सेल्स में डिवाइड होता है, ठीक है, दो से ज़्यादा में भी डिवाइड होता है। तो फिजन जो होता है वो मेनली जो होता है फिजन दो तरह का होता है, binary fission and multiple fission, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि बाइनरी फिजन क्या होता है। फिजन जो होता है वो दो तरह का होता है, binary fission and multiple fission, okay. तो बाइनरी फिजन, बाइनरी फिजन क्या होता है? The splitting of parental cell into two equal daughter cells, each of which rapidly grows into an adult, is called binary fission. क्या बोलता है कि इसमें जो है पेरेंट सेल जो है वो दो से ज़्यादा डॉ-, दो डॉटर सेल्स में जो है स्प्लिट होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बाइनरी फिजन। इसमें क्या होता है कि पेरेंट सेल जो है वो दो, दो डॉटर सेल्स में डिवाइड होता है, ठीक है। It occurs in single celled animals like bacteria, protozoa, example amoeba, paramecium. It can be simple और irregular, longitudinal, oblique, transverse depending on the plane of division. तो क्या बोलता है कि बाइनरी फिजन जो है इसमें जो है पेरेंट सेल जो है वो टू डॉटर सेल्स में डिवाइड होता है, for example amoeba and paramecium, ठीक है। अब मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन क्या होता है? तो multiple fission, the splitting of parental cells into numerous daughter cells each of which grows into an adult is called multiple fission. क्या बोलता है कि इसमें जो है पेरेंट सेल जो है वो बहुत सारे डॉटर सेल्स में जो है वो डिवाइड होता है और हर एक जो है उसमें से ग्रो करता है एक एडल्ट की तरह, उसको हम लोग मल्टीपल फिजन बोलते हैं। मतलब एक पेरेंट सेल जो है वो बहुत सारे डॉटर सेल्स में रिलीज होता है, उसको हम लोग और ग्रो करता है एज एन एडल्ट, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टीपल फिजन। और ये एग्जाम्पल इसका क्या हो गया, प्लास्मोडियम। मल्टीपल फिजन का एग्जाम्पल हो गया मेरा प्लास्मोडियम, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग क्या समझे कि, अ, ASEXUAL REPRODUCTION का जो होता है सिक्स टाइप्स होता है, उसमें से फर्स्ट टाइप हम लोग देखें फिजन। फिजन क्या होता है? फिजन दो टाइप्स का होता है, binary fission and multiple fission. अब next, next is fragmentation. Okay, तो फ्रेगमेंटेशन क्या होता है चलिए देखते हैं। तो fragment, fragmentation, it is a mode of asexual reproduction in which the parental body breaks into two or more fragments and each fragment grows into a new individual called fragmentation. तो क्या बोलता है ये जो है फ्रेगमेंटेशन जो है is a mode of reproduc-, asexual reproduction. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ये जो है फ्रेगमेंटेशन जो है is a type of asexual reproduction. इसमें क्या होता है कि पेरेंटल बॉडी जो है वो टू, टू या मोर फ्रेगमेंट्स में जो है वो ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है और हर एक फ्रेगमेंट जो है एक न्यू इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है। ठीक है, इसको हम लोग फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं। पेरेंट बॉडी जो है ये टू, दो या दो से ज़्यादा भाग में जो है वो टूट जाता है और द-, ये जो है एक न्यू इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है, इसको हम लोग फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा जो, स्पायरोगायरा जो होता है इसमें फ्रेगमेंटेशन होता है। ठीक है, स्पायरोगायरा क्या होता है कि दो से ज़्यादा पार्ट में भी ये ब्रेक करता है और हर एक पार्ट जो है एक नया इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है। ठीक है, नेक्स्ट इज बडिंग। बडिंग क्या होता है? तो बडिंग जो है मोड ऑफ ASEXUAL REPRODUCTION है। इसमें क्या होता है कि one or more outgrowth buds are produced which initially remains attached to the parent cell and eventually get separated from it to grow into a new individual. क्या बोलता है कि इसमें जो है पेरेंट सेल में जो है एक बर्ड का फॉर्मेशन होता है या फिर एक आउटग्रोथ होता है, एक बर्ड का फॉर्मेशन होता है या फिर एक आउटग्रोथ प्रोड्यूस होता है और ये जो है धीरे धीरे जो है वो पेरेंट सेल से जो है वो अलग हो जाता है और ये बर्ड जो है एक न्यू इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? बडिंग। इस प्रोसेस को बडिंग बोलते हैं और ये जो है ईस्ट में होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, पेरेंट सेल होता है, इस पेरेंट सेल में जो है एक बर्ड का फॉर्मेशन होता है, एक बर्ड बनता है और वो उस बर्ड में जो है धीरे धीरे न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड कर जाता है टू पार्ट्स में और टू पार्ट्स में डिवाइड होने के बाद में जो है एक न्यूक्लियस यहाँ बर्ड में चला जाता है और ये जो है बर्ड जो है धीरे धीरे पेरेंट्स बॉडी से डी, डी अटैच हो जाता है, अलग हो जाता है और ये जो है एक नया ऑर्गेनिज्म, नया इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है। इसी को, इस प्रोसेस को हम लोग बडिंग बोलते हैं और बडिंग जो है वो जनरली ईस्ट में होता है। बडिंग का एग्जाम्पल क्या हो गया मेरा? ईस्ट। ठीक है, next regeneration. What is regeneration? Regeneration में क्या बोलता है कि it is a mode of asexual reproduction in which the missing part of an organism is repaired by proliferation called of cells. Example planaria. ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? Planaria. Next one is spore formation. Spore formation जो होता है वो तीन तरह से होता है, जू स्पोर, कॉनिडिया एंड गेम्यूल्स। तो जू स्पोर क्या होता है? These are endogenously produce unicellular. ये क्या होता है? यूनिसेलुलर होता है, naked and motile spores with one और टू फ्लाजेला। इसमें क्या होता है? एक से ज़्यादा फ्लाजेला होता है।
ठीक है। And zoospores are produce in a sac like structure called zoosporangium. Zoospore जो होता है वो जो है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में होता है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जूस्पोरांजियम। एग्जाम्पल क्लाइडोमोनस। देखो ये हो गया इसका एग्जाम्पल क्लाइडोमोनस। ये किसका एग्जाम्पल है, जूस्पोर का। और इसमें ये जो होता है यूनिसेलुलर होता है, नेक्ड होता है और मोटाइल स्पोर्स इसमें होता है। क्या होता है इसमें, मोटाइल स्पोर्स पाया जाता है। इसके पास दो फ्लाजेला होता है। ये जो है, ये जो पतला पतला दिख रहा है ये क्या है, फ्लाजेला। इसके पास ये क्या एक या दो फ्लाजेला होता है, ठीक है। जूस्पोर जो है वो एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में होता है, प्रोड्यूस होता है, जिसको हम लोग जूस्पोरेंजियम बोलते हैं। एग्जाम्पल हो गया इसका Chlamydomonas. Next one is conidia. Conidia क्या होता है? Asexual non motile spores cut off externally either singly, example Phytophthora, और in chain, example Penicillium, from the tip of a special hypha called conidiophore. ये हो गया इसका पेनिसिलियम जो हो गया कॉनिडिया का एग्जाम्पल हो गया। इसमें क्या बोलता है कि सिंगल या फिर चैन लाइक स्ट्रक्चर, सिंगल या फिर चैन्स जो होता है वो स्पोर जो है नॉन मोटाइल स्पोर इसमें ग्रो करता है। सिंगल या चैन, सिंगल या फिर चैन पेनिसिलियम है तो इसमें चैन लाइक ये जो है ग्रो करेगा और इसके बाद ये जो है टिप में ग्रो करता है और ये जो है फिर अलग हो जाता है इससे कॉनिडिया, ठीक है। गैम्यूल्स, गैम्यूल्स क्या होता है? इंटरनल ASEXUAL REPRODUCTIVE यूनिट और बर्ड्स आर कॉल्ड गैम्यूल्स। क्या बोलता है कि इंटरनल, ये है गैम्यूल्स, ये क्या है, अंदर है, अंदर है मतलब स्पॉन्ज के अंदर है ये, तो ये जो है इंटरनल इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि ये अंदर है। तो गैम्यूल्स जो होता है वो, आ, गैम्यूल्स जो होता है वो ASEXUAL REPRODUCTIVE यूनिट होता है बर्ड्स का, आर कॉल्ड गैम्यूल्स, ठीक है। Example sponge. These develops within the parental body and released during germination. ये जो है पेरेंटल बॉडी के अंदर होता है और ये जो है जर्मिनेशन के टाइम में ही क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। Complete. Next one is vegetative propagation. Vegetative propagation क्या होता है? So it is a new mode of reproduction in which new parents are formed from vegetative part of a plant like root, stem, etcetera. It is very common in higher angiosperms. ठीक है। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन क्या होता है? ये जो है एक मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है जिसमें कि न्यू प्लांट्स जो है वो ग्रो करता है from the vegetative part of the plant like root, stem, मतलब कि रूट स्टेम जैसे पार्ट जो होता है, उस वेजिटेटिव पार्ट जो होता है उसमें से क्या होता है, एक नया प्लांट जो है वो ग्रो करता है। जैसे कि ये पोटैटो, एग्जाम्पल पोटैटो, तो पोटैटो में क्या हो रहा है कि इसका जो आइज़ होता है, ये जो जर्मिनेटिंग आई बर्ड्स होता है, इससे जो है नया पोटैटो प्लांट जो है वो ग्रो करता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, ठीक है।
यहाँ पे दिखा, अ, दिया हुआ है, देखो following are some units of vegetative propagation. Vegetative propagation का कुछ यूनिट, जैसे कि ऑनियन में जो होता है वो बल्ब्स होता है, ऑनियन गार्लिक्स में क्या होता है, बल्ब्स पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद, आ, पोटैटो में आइज़ होता है, ये जो ऐसे छोटा छोटा दिख रहा है ये क्या है, पोटैटो आइज़ होता है। यही जो है जर्मिनेटिंग आई बड्स, इसी से जो है वो नया पोटैटो का पौधा जो है वो जन्म लेता है, ठीक है। इसी तरीके से जिंजर में राइजो, राइ, रा, राइजोम होता है, सॉरी, मिंट में जो होता है सक्कर होता है, एक्सेट्रा, ठीक है। कंप्लीट। तो ASEXUAL REPRODUCTION हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हमें देखना है कि SEXUAL REPRODUCTION क्या होता है। SEXUAL REPRODUCTION, ASEXUAL REPRODUCTION हमारा जो है ये सारा हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम ये देखेंगे कि SEXUAL REPRODUCTION क्या होता है, ठीक है। SEXUAL REPRODUCTION क्या होता है, so let's see. SEXUAL REPRODUCTION का मतलब आप क्या समझते हैं? SEXUAL REPRODUCTION involves the fusion of male and female gametes from to form a zygote. SEXUAL REPRODUCTION में क्या होता है कि मेल और फीमेल gametes के बीच में जो है फ्यूज़न होता है ताकि वो क्या कर सके, जाइगोट का फॉर्मेशन कर सके। SEXUAL REPRODUCTION क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें मेल और फीमेल gametes जो होती है इनके, इनका फ्यूज़न होता है ताकि ये क्या कर सके, जाइगोट का फॉर्मेशन कर सके, ठीक है। Complete. SEXUAL REPRODUCTION is a process in which the fusion of male and female gametes to form a zygote. Zygote का फॉर्मेशन कर सके इसलिए मेल और फीमेल गैमेट के बीच में जो है वो फ्यूजन होता है, ठीक। तो all organism go through a phase to attain the stage of growth and maturity in their life before they can reproduce sexually. This phase is called juvenile phase. अब हम लोग देखेंगे जुवेनाइल फेज क्या होता है। तो जुवेनाइल फेज का मतलब क्या बोला ये कि जितना भी ऑर्गेनिज्म होता है वो अपने लाइफ में जो है एक स्टेज से गुजरते हैं जिसमें वो ग्रो करते हैं और मैच्योरिटी तक पहुंचते हैं ताकि वो क्या कर सके, सेक्सुअली जो है वो रिप्रोड्यूस कर सके, ठीक है, जिसको हम लोग जुवेनाइल फेज बोलते हैं। अब juvenile phase in plant is called vegetative phase. वही अगर हम लोग प्लांट्स में देखें जुवेनाइल फेज क्या होता है, तो जुवेनाइल फेज जो है वो प्लांट में जो है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव फेज, ठीक है। In non-primates, cow, sheep and dogs, the female reproductive cycle is called oestrus cycle. क्या बोलता है कि एक नॉन प्राइमेट्स, जैसे कि नॉन प्राइमेट्स बोलने का मतलब है जैसे कि गाय हो गया, डॉग्स हो गया, भेड़ हो गया, सीप, ठीक है, ये, ये सब जो एनिमल्स होते हैं इनमें जो फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल जो होता है इसको हम लोग ऑयस्ट्रस साइकिल बोलते हैं। लेकिन प्राइमेट्स जो होते हैं, प्राइमेट्स बोलने का मतलब है मंकी, एप्स, ह्यूमंस, ये सब, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो जिसमें जो फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल जो है इसको हम लोग मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं। नॉन प्राइमेट्स जो होता है इसमें हम लोग जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल को ऑयस्ट्रस साइकिल बोलते हैं। लेकिन फीम-, अ, जो प्राइमेट्स होते हैं जैसे कि ह्यूमन बींग्स हो गए, मंकी, एप्स जो हो गए, इसमें जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल को जो हम लोग मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं, ठीक है।
अब events in sexual reproduction. Sexual reproduction में क्या-क्या इवेंट्स होते हैं? SEXUAL REPRODUCTION जो होता है वो तीन, तीन डिस्टिंक्ट स्टेजेस में जो है वो डिवाइड होता है। Pre fertilization, fertilization also known as syngamy और पोस्ट फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो अब हम लोग देखेंगे कि प्री फर्टिलाइजेशन क्या होता है। So pre fertilization, this include formation of gametes, gametogenesis and its their transfer. Pre fertilization में क्या होता है कि इसमें जो है गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है। गैमेट्स का फॉर्मेशन होने को हम लोग क्या बोलते हैं, गैमेट का फॉर्मेशन होता है, उस प्रोसेस को हम लोग गैमेटोजेनेसिस बोलते हैं। ठीक है, तो प्री फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है और उनका ट्रांसफ़र होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्री फर्टिलाइजेशन। ऐसा प्रोसेस जिसमें गैमेट का फॉर्मेशन होगा और उसका ट्रांसफ़र होगा। तो गैमेटोजेनेसिस क्या होता है? गैमेटोजेनेसिस जो है इसमें क्या होता है कि it involve formation of two haploid reproductive unit called gametes. ठीक है, the formation of male gametes और reproductive unit is called spermatogenesis. तो स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, सबसे पहले हम लोग जानेंगे गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस का मतलब है कि गैमेट का फॉर्मेशन होगा, लेकिन अगर वो गैमेट जो है, अगर वो मेल गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है तो उसको हम लोग जो है स्पर्मेटोजेनेसिस बोलेंगे, और वही अगर फीमेल गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है तो उसको हम लोग oogenesis बोलेंगे। ठीक है, क्लियर। तो when male and female gametes are similar in appearance and it is not possible to differentiate them into male and female, they are called homogametes और आइसोगैमेट्स। तो क्या बोल रहा है कि अगर मेल गैमेट और फीमेल गैमेट जो होता है, अगर दोनों एक जैसा दिखाई पड़े और इन दोनों में डिफरेंस जो है अगर हम लोग नहीं ढूंढ पाए तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, होमो गैमेट्स या फिर आइसोगैमेट्स। होमो का मतलब होता है एक जैसा, होमो का मतलब क्या होता है, एक जैसा। तो एक जैसा दिखने वाला जो गैमेट्स होगा उसको हम लोग होमोगैमेट्स बोलेंगे। ठीक है, when the male and female gametes are morphologically distinct they are called heterogametes. ठीक है, तो अगर मेल और फीमेल गैमेट्स जो है अगर वो दोनों अलग-अलग दिखाई पड़ते हैं तो उसको हम लोग हेटेरोगैमेट्स बोलेंगे। इसमें हेटेरो का मतलब है अलग दिखाई पड़ना, अलग अलग होना, और होमो का मतलब है कि सेम सेम होना। ठीक है, तो सेम है इसलिए इसको होमोगैमेट्स बोलेंगे और ये अलग है इसलिए इसको हम लोग हेटेरोगैमेट्स बोलेंगे। ठीक है, Among heterogametes, the male reproductive unit is called antheroids and or sperm and the female reproductive unit is called egg or ovum. तो क्या बोलता है कि हेटेरोगैमेट्स में अगर हम देखें तो इसमें जो मेल पार्ट, जो मेल गैमेट जो होता है उसको हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट जो होता है इसको हम लोग एंथ्रोजॉइड बोलेंगे या फिर स्पर्म बोलेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट, एंथ्रोजॉइड, ओके। और फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट जो होता है उसको हम लोग एग या फिर ओवम बोलते हैं। ठीक है, अब a single organism bearing both male and female sex gametes is called homothallic और मोनोसियस। क्या बोलता है कि सिंगल ऑर्गेनिज्म जिसके पास मेल और फीमेल दोनों सेक्स गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं उसको हम लोग मोनोसियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मोनोसियस। एग्जाम्पल हो गया कोकोनट। नारियल जो होता है उसके पास मेल और फीमेल दोनों सेक्स गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं और वो सिंगल, सेक्स गैमेट प्रेजेंट होते हैं, इसलिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मोनोसियस। तो कोकोनट जो है इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। Organism in which different individual carry male and female gametes are called heterothallic और डायोसियस। मोनोसियस का मतलब है कि एक ही प्लांट में जो है वो मेल और फीमेल सेक्स गैमेट्स प्रेजेंट होता है, और जैसे एग्जांपल है कोकोनट। और डाइसियस क्या होता है, डाइसियस मतलब कि ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट इंडिविजुअल, अलग अलग इंडिविजुअल जो है मेल और फीमेल गैमेट्स को कैरी करता है और उसके बाद जो है ये करते हैं फ्यूज़ होके जो है वो नया ये जन्म देते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं डायोसियस, ठीक है। Example papaya. यूनिस यूनिसेक्सुअल मेल फ्लावर जो होता है bearing stamens are called staminate flower. और जो यूनिसेक्सुअल फीमेल फ्लावर होती है जिसके पास पिस्टिल होता है, पिस्टिल होता है उसको हम लोग पिस्टिलेट फ्लावर बोलते हैं, ठीक है। The animals bearing both sexes are called hermaphrodite. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि हर्माफ्रोडाइट क्या होता है। तो हर्माफ्रोडाइट जो है ऐसा एनिमल जिसमें बोथ सेक्सेस जो है, हर्माफ्रोडाइट एक ऐसा एनिम-, ऐसा एनिमल्स होते हैं जिसके पास जो है दोनों सेक्सेस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हो गया earthworm, sponges, tapeworm and leech, ठीक है। तो हर्माफ्रोडाइट ऐसा एक एनिमल जिसमें किसके पास जो है दोनों प्रेजेंट होता है, एग्जाम्पल अर्थवर्म। लेकिन अर्थवर्म में क्या होता है ना कि इसके पास जो है अर्थवर्म के पास जो है वो मेल और फीमेल जो है वो दोनों मेल और फीमेल गैमेट दोनों प्रेजेंट होता है। अर्थवर्म के पास जो है, अर्थवर्म के पास जो है वो मेल और फीमेल दोनों गैमेट प्रेजेंट होता है, लेकिन ये दोनों जो है वो मतलब, आ, अपने बॉडी में ही ये दोनों जो है वो फर्टिलाइजेशन नहीं करता है, इसको जो है क्रॉस फर्टिलाइजेशन का ज़रूरत होता है, इसलिए जो है दोनों गैमेट साथ में प्रेजेंट होने के बावजूद भी ये क्या करता है, ये दूसरे अर्थवर्म के साथ में फ्यूज़ करता है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन करता है। Okay, cell division during gamete formation. अब हम लोग देखेंगे कि कैसे जो है gamete formation के टाइम में जो है सेल का डिवीजन होता है। तो gametes are always haploid. Gamete जो होता है वो हमेशा जो होता है हैप्लॉइड होता है, मतलब उसमें जो है एन नंबर ऑफ सेल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। तो haploids organism produce gametes by mitotic division. Haploid organism जो होता है वो हमेशा माइटोटिक डिवीजन करता है। Diploid organism undergo meiosis of specialised cell called meiocytes, ठीक है, to form gametes. At the end of both division, only one set of chromosome called incorporated into each gamete. Gamete transfer कैसे होता है अब ये देख लेते हैं।
गैमेट का ट्रांसफ़र कैसे होता है? तो after gamete formation male and female gametes must be physically physically brought together to facilitate fusion fusion. ठीक है, क्या बोलता है कि gamete formation के बाद जो है मेल और फीमेल गैमेट्स जो होते हैं वो फिजिकली फिजिकली एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आते हैं ताकि वो क्या कर सके, फ्यूज़न, मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूज़न करा सके, जिसके वजह से क्या हो, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। जब मेल और फीमेल गैमेट जो फ्यूज़ होता है उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। ठीक है, male gametes are usually motile whereas female gametes are static. Male gamete जो होता है वो मेटा मोटाइल होता है, लेकिन फीमेल गैमेट जो होता है वो स्टैटिक होता है। ठीक है, लोअर प्लांट्स जो होते हैं जैसे कि हो गया some algae, fungi, both male and female gametes are motile. जैसे कि लोअर प्लांट जो हो गए जैसे कि अलगी, फंगाई एक्सेट्रा, इसमें क्या बोलता है कि मेल और फीमेल गैमेट दोनों जो होते हैं वो मोटाइल होते हैं। ठीक है, In simple plants like algae, bryophytes and pteridophytes, water act as the medium for gamete transfer. इसमें क्या बोलता है कि सिंपल प्लांट जो होते हैं जैसे कि अलगी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, ये सब जो होता है इसमें क्या बोलता है कि इसमें वाटर जो है एज अ मीडियम जो है वो वर्क करता है ताकि क्या हो सके, गैमेट का ट्रांसफ़र हो सके। ठीक है, एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है कि जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो ट्रांसफ़र होते हैं from anther of one flower to the stigma of another flower, this is called pollination. क्या बोलता है, एंजियोस्पर्म में जो है वो पॉलन ग्रेन्स जो है वो ट्रांसफ़र होता है एंथर से स्टिग एंथर से स्टिग्मा में दूसरे फ्लावर के, उसको हम लोग पॉलिनेशन बोलते हैं। ठीक है, अब फर्टिलाइजेशन और सिनगैमी, फर्टिलाइजेशन और सिनगैमी क्या होता है? So it is the fusion of male and female gamete to form a diploid cell called zygote. Fertilization क्या होता है इसमें जो है सिंपल वर्ड में अगर हम लोग समझे तो फर्टिलाइजेशन क्या होता है, इसमें जो है मेल और फीमेल, मेल और फीमेल गैमेट जो होते हैं वो साथ में फ्यूज़ करते हैं, मिलते हैं ताकि वो क्या कर सके, डिप्लॉयड सेल बना सके। डिप्लॉयड सेल बोलने का मतलब है कि मेल जो होता है उसके पास एन नंबर ऑफ सेल होता है और फीमेल जो होता है उसके पास भी एन नंबर ऑफ सेल होता है। तो ये दोनों एन एन जो है वो मिलके जो है वो टू एन का फॉर्मेशन करते हैं, जिसको हम लोग डिप्लॉयड बोलते हैं। ठीक है, और ये जो डिप्लॉयड, ये जो फ्यूज़न होता है मेल और फीमेल का, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जाइगोट। फ्यूज़न होने के बाद जो फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग जाइगोट फॉर्मेशन बोलते हैं। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे पार्थिनोजेनेसिस क्या होता है। पहले मैंने डिस्कस किया था कि पार्थिनोजेनेसिस क्या होता है, अब हम लोग इसमें देखते हैं कि इसका डेफिनेशन क्या है। तो the phenomenon of development of female gamete directly into an individual without fertilization is called parthenogenesis. इसमें क्या बोलता है कि पार्थेनोजेनेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें फीमेल गैमेट जो है डायरेक्टली एक नया इंडिविजुअल की तरह ग्रो करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पार्थेनोजेनेसिस। इसमें मेल पेरेंट्स का कोई रोल नहीं होता है, जो फीमेल गैमेट होता है वो खुद ही एक नया इंडिविजुअल की तरह ग्रो करती है, इसको हम लोग पार्थेनोजेनेसिस बोलते हैं। एग्जाम्पल हो गया rotifers, honey bees, lizard, birds etcetera. ठीक है, अब फर्टिलाइजेशन जो होता है वो मेनली टू टाइप्स का होता है, external fertilization and internal fertilization. तो अब हम लोग देखेंगे कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्या होता है और इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, इसके बीच में डिफरेंस। तो when a fusion of gametes occur outside the body, अब एक्सटर्नल का मतलब हम लोग क्या समझते हैं, एक्सटर्नल मतलब बाहर और इंटरनल मतलब अंदर। तो ऐसा फ्यूज़न जिसमें, ऐसा फर्टिलाइजेशन जिसमें क्या हो रहा है कि गैमेट का फ्यूज़न जो है हो रहा है वो बॉडी के बाहर हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, सिंपल वर्ड में, ठीक है। और इंटरनल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या हो रहा है कि गैमेट का जो फ्यूज़न है वो बॉडी के अंदर हो रहा है, इसलिए इसको हम लोग इंटरनल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। इसमें क्या होता है एक्सटर्नल में कि large number of both male and female gametes are released into surrounding medium water, example water, in order to enhance chances of syngamy. क्या बोलता है कि इसमें जो लार्ज नंबर ऑफ मेल और फीमेल गैमेट्स जो होती हैं, लार्ज नंबर ऑफ मेल और फीमेल गैमेट्स जो होती हैं, वो क्या कर सकते, वो क्या करते हैं, अपना जो गैमेट्स है उसको वाटर में छोड़ देती हैं और बाद में क्या होता है, आ, बाद में जो है वो दोनों मिलके जो है वो फ्यूज़ कर जाता है और इसी तरीके से फर्टिलाइजेशन होता है इनके बीच में। लेकिन इंटरनल फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, the number of sperm produce are very large and number of eggs produce are less. इसमें क्या होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन में स्पर्म का प्रोडक्शन जो है बहुत बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन एग्स का प्रोडक्शन जो होता है वो बहुत कम होता है उसके कंपेरिजन में, ठीक है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में क्या होता है कि the offspring are externally extremely vulnerable to predators threatening their survival. External fertilization में क्या होता है कि इसमें प्रीडेटर्स का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, जिसके वजह से जो है ये इसका सर्वाइवल जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन इंटरनल फर्टिलाइजेशन में क्या होता है कि ऑफस्प्रिंग जो होता है वो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड होता है, क्योंकि वो बॉडी के अंदर है तो ऑफकोर्स वो प्रोटेक्टेड प्रोटेक्टेड है, उसको प्रीडेटर का क्या डर है। प्रीडेटर बोलने का मतलब जैसे कि बर्ड हो गया, फिर डक्स हो गए, फिशेस हो गए एक्सेट्रा, ठीक है। Example bony fish, frogs and majority of algae, ठीक है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का एग्जाम्पल क्या हो गया, bony fish, frogs, majority of algae. Bony fish और फ्रॉग्स क्या होता है, ये जो है इनका जो है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। और इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो गया mammals and birds. Birds and mammals जो होता है इनका जो है इंटरनल फर्टिलाइजेशन है। मैमल्स बोलने का मतलब ह्यूमन बीइंग हो गया, इनका जो है एक्सटर्नल सॉरी इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है इनमें, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट क्या होता है। तो these include development of zygote and embryo after fertilization. Fertilization के बाद जाइगोट और एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, इसको हम लोग पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट बोलते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या होता है, तो फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या होता है, जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, फिर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। तो जाइगोट का फॉर्मेशन, जाइगोट डेवलपमेंट कैसे होता है, तो in external fertilization zygote is formed in the external medium whereas internal fertilization inside the organism.
एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में तो जाइगोट का फॉर्मेशन जो है वो बाहर ही होगा, फ्यूज़न बाहर हो रहा है तो जाइगोट का फॉर्मेशन भी बाहर होगा। और इंटरनल फर्टिलाइजेशन में क्या बोल रहा है कि जाइगोट का फॉर्मेशन जो होता है बॉडी के अंदर होता है, ठीक है। Zygote ensure continuity species between organism from one generation to other. क्या बोलता है, जाइगोट जो है वो इंश्योर करता है कि वो जो है उस ऑर्गेनिज्म का जो है स्पीसीज़ का, उस ऑर्गेनिज्म का स्पीसीज़ जो है वो कंटिन्यू होता है एक जनरेशन से अनदर जनरेशन तक, ठीक है। एम्ब्रियोजेनेसिस क्या होता है? एम्ब्रियोजेनेसिस जो है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है कि of development of embryo from zygote. Embryogenesis जो है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि जाइगोट के बाद जो है एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। During embryogenesis zygote undergo cell division and cell differentiation. Cell division का बोल-, बोलने का मतलब है कि माइटोसिस के थ्रू जो है सेल डिवाइड करता है और नंबर ऑफ सेल्स जो है वो इंक्रीज होता जाता है, ठीक है। और सेल डिफ्रेंसिएशन का मतलब है कि to form specialised tissue and organ. जब सेल डिवीजन होगा तो ऑफकोर्स कि वहाँ पे जो है बहुत सारे ऑर्गन्स जो है और टिश्यूज जो है वो डेवलप होंगे और डिफ्रेंशिएट होंगे, ठीक है। तो based on whether the zygote develops outside the body of a female parents और inside, animals can be classified into oviparous and viviparous. तो अब हम लोग देखेंगे कि ओवीपेरस एनिमल क्या होता है और विविपेरस एनिमल्स क्या होता है, ठीक है। तो इसमें भी हम लोग देखेंगे डिफरेंस ओवीपेरस और विविपेरस के बीच में। तो ओवीपेरस एनिमल्स और विविपेरस के बीच में हम लोग क्या देखेंगे, डिफरेंस। तो ओवीपेरस एनिमल्स जो होता है ले फर्टिलाइज्ड एग्स, ओवी का मतलब है एग, ठीक है। तो ऐसा एनिमल जो कि फर्टिलाइज एग जो है वो प्रोड्यूस कर सके उसको हम लोग क्या बोलते हैं, oviparous animals. The fertilized eggs have calcareous cell and young ones hatch out of a period of incubation. इसमें क्या होता है कि एग्स जो है वो मतलब कि एग्स फर्टिलाइज एग्स जो है क्या होता है, यंग वंस जो होते हैं एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद जो है वो जन्म लेते हैं। Chances of survival of young ones less as the female lay egg in environment. क्या होता है कि फीमेल जो है वो एग बाहर देती है इन्वायरमेंट में, इस वजह से इसका जो चांसेस होता है ज़िंदा रहने का, सर्वाइवल का, वो बहुत कम होता है। एग्जाम्पल रेप्टाइल्स, बर्ड्स एक्सेट्रा, ठीक है। एग्जाम्पल रेप्टाइल्स, बर्ड, बर्ड्स में जैसे हो गया हैंस, ठीक है, मुर्गी जो अंडा देती है, जैसे कि मुर्गी हो गई, फिर आपका पीजन हो गया। पीजन भी जो है हम लोग देखते हैं हमारे लोकल एरिया में कि पीजन, हैंस वगैरह जो है इन्वायरमेंट में कहीं भी वो अंडा दे देते हैं और उसके बाद जो है किसी तरीके से उनका सर्वाइवल जो है बहुत कम होता है, क्योंकि अंडा जो है दिए हैं अगर वो घोंसला से नीचे गिर जाता है तो वो फूट जाता है, तो उससे जो है नया ऑर्गेनिज्म तो जन्म नहीं लेगा, तो इसी तरीके से, ठीक है। विविपेरस एनिमल्स क्या होता है, viviparous animals give birth to young ones. Viviparous animals जो है वो यंग वंस को जन्म देता है।
ठीक है, फर्टिलाइज्ड एग जो है वो जाइगोट बनता है और उसके बाद जो है यहाँ पे से जो नया यंग वन जो है बॉडी के अंदर ही जो है वो डेवलप होता है फीमेल ऑर्गेनिज्म के। ठीक है, फीमेल ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर ही जो है नया यंग वंस डेवलप होता है। ठीक है, इसमें चांसेस सर्वाइवल जो होता है बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि मदर बॉडी का प्रोटेक्शन उसको बेबी को मिलता रहता है। For example majority of mammals including humans, humans में भी अगर हम लोग देखें तो फीमेल बॉडी के अंदर ही जो है वो न्यू बेबी जो है वो ग्रो करती है और उसके बाद जो उसका बर्थ होता है। ठीक है, in flowering plant, flowering plant में क्या होता है कि zygote is formed inside the ovule. Flowering plant में जो है जाइगोट जो है ओव्यूल के अंदर फॉर्म होता है, where where the zygote develops into an embryo, जहाँ पे जाइगोट जो है वो एम्ब्रियो की तरह डेवलप होता है। ठीक, fertilized ovules develops into seed and ovary develops into fruit. Fertilized ovule जो होता है वो डेवलप करता है एज अ सीड और ओवेरी जो है वो एज अ फ्रूट डेवलप करती है। ठीक है, सो थैंक यू।